नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, पूरे हिंदुस्तान में चर्चा है कि उत्तर प्रदेश देश का सबसे सुरक्षित जगहों में से एक जगह उत्तर प्रदेश बनते जा रहा है। यह सोचने पे मजबूर कर देगी यह खबर कि उत्तर प्रदेश कितना सुरक्षित है और ख़ास करके आपकी बहन बेटियों के लिए कितना सुरक्षित है। क्या आप अपनी बहन बेटी की शादी उत्तर प्रदेश में करके चैन से सोच सकते हैं या नहीं, इस पे एक बड़ा प्रश्न है और आपको इसके बारे में सोचना है। नागपुर कन्हान टेकाड़ी क्षेत्र की रहने वाली पूजा कश्यप, जिसकी उम्र लगभग बाईस वर्ष की है, जो पोस्ट ग्रेजुएट है, उसकी शादी 2 मई 2023 को फतेहपुर जिले के गाजीपुर पुलिस थाना अंतर्गत जोगी का डेरा गरही गांव में सोनू निषाद नामक व्यक्ति से होता है। सोनू यूपी से बारात लेकर खुद नागपुर आता है। शादी बड़े धूमधाम से होती है। घर वाले जो भी अरमान से अपनी बेटी की शादी करते हैं उन सारे अरमानों को, को पूरा करने की कोशिश करते हैं और पूजा के घर वाले गरीब परिवार के होते हुए भी शादी को धूमधाम से करने की पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन किसी को अंदाज़ा नहीं था कि पूजा शादी के बाद तीन महीने भी जीवित नहीं रह पाएगी। दो मई को शादी होती है और पंद्रह जुलाई को यूपी से खबर आता है नागपुर कि पूजा मर चुकी है, पूजा की मृत्यु हो गई। उत्तर प्रदेश में ससुराल पक्ष का कहना है कि पूजा ने जहर खा ली, जबकि नागपुर के मायके पक्ष का कहना है कि पूजा ऐसा नहीं कर सकती, पूजा पढ़ी लिखी लड़की है और वो कतई ऐसा नहीं कर सकती। दोस्तों, आरोप और प्रत्यारोप दोनों तरफ से लगते रहेंगे, लेकिन इस बीच एक बड़ा प्रश्न जरूर निर्माण होता है कि यदि मान लेते हैं ससुराल पक्ष का कि पूजा ने जहर खाई, तो फिर पूजा को जहर खाने के लिए मजबूर क्यों किया गया? एक पढ़ी लिखी पोस्ट ग्रेजुएट लड़की जो शहर में रहकर पढ़ाई की हो, जिसको सारी समझ भी हो सही गलत की, जिसकी मानसिक स्थिति भी अच्छी हो, वो लड़की अगर जहर खाती है तो उसके पीछे एक बड़ा कारण जरूर हो सकता है कि कोई भी व्यक्ति खुशी से अपनी ज़िंदगी कुर्बान करना कभी नहीं चाहता। दो जून को पूजा उत्तर प्रदेश से नागपुर आती है, क्योंकि यहाँ उसका फाइनल ईयर का पेपर था। दो जून को यहाँ आती है और दस जुलाई को उसका पति यूपी से, जिसका नाम सोनू निषाद है, वो खुद उसे लेने आता है। जब सोनू निषाद उसे लेने के लिए नागपुर आता है तो ससुराल वालों से डिमांड करता है कि मुझे ढाई लाख रुपए कैश, एक भैंस, एक वॉशिंग मशीन और डिनर सेट जैसी और भी चीज़ों की डिमांड करता है। यह बात सुनकर पूजा इस चीज़ का अपोज करती है कि अभी हाल फिलहाल में ही मेरे घर वाले लोन लेकर के मेरी शादी किए और इतने सारे सामान आपको दिए, इसके बाद भी अगर आप इस तरीके से दहेज की डिमांड करेंगे तो दो या तीन महीने के अंदर इतनी सारी रकम और इतनी सारी चीज़ों की पूर्ति हमारे घर वाले नहीं कर पाएंगे, हमारी आर्थिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं है। इस बात से सोनू निषाद अपनी पत्नी पूजा को गाली गलौज करता है, एक थप्पड़ मारता है और उसे कहता है कि तुझमें ज़्यादा एटीट्यूड आ गया है तो उत्तर प्रदेश चल, यूपी चलेगी तो तुझे वहीं काट के रख दूंगा।
इस बात को घर वाले का अंदाज़ा नहीं था कि ये बोलने के बाद सच में पूजा को यहाँ से जाने के बाद जान गंवानी पड़ेगी, क्योंकि 10 जुलाई को ये वाकया होता है और 15 जुलाई को ये खबर आती है कि पूजा मर चुकी है। इस सच्चाई से शायद आप समझ गए होंगे कि पूजा जहर खाई होगी या फिर पूजा को सच में मार दिया गया या फिर एक, एक मर्डर है, क्योंकि जब ससुराल पक्ष वहां पहुंचते हैं तो उन्होंने देखा कि पूजा के शरीर पे मारने की निशान थे। एक जहर खाना और शरीर पे निशान होना अपने आप में एक बड़ा प्रश्न है। मुंह से और नाक से लगातार खून निकल रहा था, सर पे चोट थी, बाल बिखरे हुए थे, साड़ी यानी कि जो पूजा पहनी थी वो भी बिखरे हुए थे। ऐसा समझ में आ रहा था कि कोई उसे प्रताड़ित किया है, किसी ने उसे मारा है। यह सुसाइड नहीं बल्कि इसका मर्डर किया गया है, देखकर ऐसा ही प्रतीत होता है। अब इन सारी घटनाओं के बाद एक बड़ा प्रश्न उत्तर प्रदेश की सरकार पे, योगी सरकार पे और पुलिस विभाग पे उठता है कि उत्तर प्रदेश आखिर कितना सुरक्षित है और क्या जो लोग नागपुर या फिर उत्तर प्रदेश के बाहर कहीं भी रहते हैं अपनी बहन बेटियों की शादी उत्तर प्रदेश में करके सुरक्षित रह सकते हैं या चैन की नींद सो सकते हैं। इस पे एक आज बड़ा प्रश्न निर्माण हो गया है, क्योंकि इस घटना ने आज दिल दहला कर रख दिया। दोस्तों, यह मामला उत्तर प्रदेश के फतेहपुर जिले के गाजीपुर थाने का है, जहां के एसएचओ विनोद मिश्रा बताए जाते हैं। अब एसएचओ इस पे किस तरीके से और किस हद तक न्याय दिलाने में सहयोग करते हैं या फिर जो आरोपी पक्ष है उनका सहयोग करते हैं, यह तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा। आपको क्या लगता है, आप अपनी राय जरूर दीजिए कि क्या पूजा के साथ जो प्रताड़ना की जा रही थी लगातार दहेज के लिए वो सही है या गलत है? क्या उत्तर प्रदेश के प्रशासन पे एक बड़ा प्रश्न निर्माण नहीं होता है? या क्या पूजा के माँ-बाप को, क्या पूजा के परिवार वालों को पूजा के मृत्यु के बाद तो भी क्या उसे न्याय मिल पाएगी या नहीं, ये भी एक बड़ा प्रश्न बना हुआ है। खैर, पूजा को न्याय दिलाने के लिए आपसे आग्रह है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि पूजा को न्याय मिल सके। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।